नमस्ते बच्चों, साईराम। बच्चों, लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? हमने कुछ book exercise discuss किया था, क्वेश्चन एंड आंसर्स, मौखिक, और उसके बाद हमने और क्या डिस्कस किया था? हाँ, ये सही शब्द से वाक्य पूरे कीजिए, ये भी हमने किया हुआ था। और उसके बाद प्रत्येक व्यक्ति में जो शब्द उस परिवार का नहीं है उससे चुनकर क्रॉस लगाइए, ये भी हमने किया हुआ था। ओके, तो क्या आप सबने कंप्लीट किया? और उसके बाद नीचे दिए संयुक्त व्यंजनों से दो दो शब्द बनाइए, तो ये भी हमने किया हुआ था। क्या आपने कंप्लीट किया? तो बच्चों, आज हम ये देखेंगे, नीचे दिए शब्दों के लिंग बताइए। ठीक है, तो आप अपना बुक ओपन कीजिए और बुक पेंसिल दोनों लेकर बैठिए। आज हम क्या देखेंगे? नीचे दिए शब्दों के लिंग बताइए। तो हमें ये लिखना है आज, ठीक है। तो लिंग कितने तरह का होते हैं बच्चों? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। ओके, दो तरह का होते हैं। तो हमें ये शब्द देखकर लिखना है कि ये पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है। तो बहुत सारे शब्द होते हैं और जिन शब्दों को बोलते समय पुल्लिंग का, पुरुष जाति का बोध होता है तो उसे हम पुल्लिंग बोलते हैं। और जिन शब्दों को बोलते समय स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे लड़का, ये पुल्लिंग है, और लड़की, ये क्या है? स्त्रीलिंग है। करेक्ट? समझ में आया बच्चों? अभी हम आ, ये जो शब्द दिए गए हैं ये पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, ये हम लिखेंगे। तो क्या क्या शब्द दिया गया है? देश, झंडा, इमारत, एकता, सम्मान, आज़ादी। देश, झंडा, इमारत, एकता, सम्मान, आज़ादी। ओके, तो आप लिखिए देश, ये पुल्लिंग है, ठीक है, देश पुल्लिंग है, लिखिए।
नेक्स्ट झंडा, ये क्या है? ये भी पुल्लिंग है। झंडा पुल्लिंग। ओके, नेक्स्ट क्या है? इमारत। इमारत क्या है? स्त्रीलिंग है, ठीक है। इमारत जो बिल्डिंग, ये क्या है? स्त्रीलिंग। इमारत स्त्रीलिंग। नेक्स्ट एकता। एकता क्या है बच्चों? पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है? ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। लिखिए एकता स्त्रीलिंग। एकता स्त्रीलिंग लिख लिया बच्चों। नेक्स्ट सम्मान। सम्मान ये है पुल्लिंग। सम्मान पुल्लिंग, ठीक है। नेक्स्ट आजादी, ये है स्त्रीलिंग। आजादी स्त्रीलिंग। लिख लिया बच्चों। देश पुल्लिंग, झंडा पुल्लिंग, इमारत स्त्रीलिंग, एकता स्त्रीलिंग, सम्मान पुल्लिंग, आजादी स्त्रीलिंग। ओके, अभी हम नेक्स्ट देखेंगे। नीचे दिए र के विभिन्न चिन्ह वाले तीन तीन शब्द लिखिए। तो र हम विभिन्न तरह से लिखते हैं, करेक्ट। जैसे मार्ग, यहाँ जैसे लिखते हैं राष्ट्र। हम जब राष्ट्र लिखते हैं तो अलग तरह के लिखते हैं। और चक्र, अगर हम चक्र लिखते हैं वहाँ पर भी हम र अलग तरह के लिखते हैं। तो आप देखिए कैसे लिखा गया है, वैसे ही शब्द और तीन तीन लिखिए, ठीक है। ओके, तो क्या क्या शब्द दिया गया है? पहला वाला है राकेश, और उसी तरह और तीन शब्द लिखना है। नेक्स्ट दूसरा क्या है? मार्ग। नेक्स्ट राष्ट्र, नीचे है र की मात्रा, आप देखिए। और लास्ट चक्र। ओके, तो आप ये लिखिए, पहला वाला है राकेश। तो उसी तरह आप लिखिए रमन, रजनी, रवि। ठीक है, रमन, रजनी, रवि। ओके, नेक्स्ट आपने लिख लिया। नेक्स्ट क्या है? मार्ग। यहाँ पर देखिए ऐसे लिखा गया है, ठीक है। र की मात्रा, र की चिन्ह कैसे लगाया गया है आप देखिए, ग के ऊपर लिखा गया है। तो वैसे ही तीन शब्दों को आप लिखिए। तो पहला शब्द है फर्क, लिखिए फर्क, ठीक है, डिफरेंस, फर्क। नेक्स्ट धर्म, धर्म, ठीक है। नेक्स्ट कर्म। तो उसी तरह लिखा गया है ये, जैसे मार्ग लिखा गया था, करेक्ट। फर्क, धर्म, कर्म। ओके, नेक्स्ट राष्ट्र, यहाँ पर नीचे लगाया गया है, आप देखिए। तो वैसे ही और तीन शब्द क्या क्या है लिखिए। राष्ट्रपति, राष्ट्रपति जो कि प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, ड्रम, ट्रक हो गया। राष्ट्रपति, ड्रम, ट्रक, राष्ट्रपति, drum, truck. Okay, fourth one देखिए चक्र। तो वैसे ही आप लिखिए प्रसन्न, प्रगति, प्रकार, ठीक है। ये है प र की मात्रा, प्रसन्न, प्रगति, प्रकार, प्रसन्न, प्रगति, प्रकार, ठीक है।
तो और एक बार हम देखते हैं हमने क्या लिखा। राकेश, रमन, रजनी, रवि। ओके, नेक्स्ट मार्ग, फर्क, धर्म, कर्म। नेक्स्ट राष्ट्र, राष्ट्रपति, ड्रम, ट्रक, चक्र, प्रसन्न, प्रगति, प्रकार। ठीक है, नेक्स्ट आप देखिए विशेषण और विशेष्य किससे कहते हैं? संज्ञा या सर्वनाम। आपको पता है बच्चों, संज्ञा और सर्वनाम हमने पढ़ा था। ओके, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं। तो हम विशेष्य किससे कहते हैं बच्चों? विशेषण जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं वे विशेष्य कहलाते हैं। विशेषण जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं वे विशेष्य कहलाते हैं। जैसे अच्छा लड़का, तो इसमें अच्छा शब्द विशेषण है और लड़का ये विशेष्य है, क्योंकि जो अच्छा शब्द है वह लड़का शब्द का विशेषता बता रहा है। करेक्ट? कैसा लड़का? अच्छा लड़का। ठीक है, तो और अच्छा ये विशेषता है, लड़का का विशेषता क्या है? अच्छा। तो अच्छा है विशेषण और लड़का है विशेष्य। समझ में आया बच्चों? अभी नीचे दिए वाक्यांशों में से विशेषण और विशेष्य की सही स्थान पर को सही स्थान पर लिखिए। तो जो विशेषण और विशेष्य शब्द हैं इनमें से हमें अलग करके लिखना है। ठीक है, तो देखिए ये है विशेषण, यहाँ पर नीचे हमें विशेषण शब्द लिखना है और इधर हमें विशेष्य चुनकर लिखना है। ठीक है, ओके, तो क्या क्या दिया गया है? नीली पट्टी, केसरिया रंग, राष्ट्रीय ध्वज, सरकारी भवन, भारतीय राजदूत। ओके, तो आप लिख पाएंगे? पहले बोलिए नीली पट्टी, इसमें विशेषण और विशेष्य, विशेषण क्या है और विशेष्य क्या है? नीली पट्टी। तो यहाँ पर आप देखिए जो नीली शब्द है वो कैसी पट्टी? नीली पट्टी। वो पट्टी का जो विशेषता बताती है, ठीक है। तो नीली पट्टी, नीली है विशेषण और पट्टी ये है विशेष्य। वैसे ही हम सारे शब्दों के लिए देखेंगे। यस, आप देख के देखकर लिखिए। नीली पट्टी विशेषण, नीली विशेष्य, पट्टी। समझ में आया? ओके, नेक्स्ट केसरिया रंग, तो विशेषण है केसरिया। ओके, ये है विशेषण, तो हम यहाँ लिखेंगे रंग, ये है विशेष्य। कैसे रंग? केसरिया रंग। तो रंग का ये विशेषता है केसरिया, इसलिए ये विशेषण है और रंग विशेष्य है, ठीक है। वैसे ही थर्ड वन राष्ट्रीय ध्वज, तो विशेषण क्या है? राष्ट्रीय, ओके, और विशेष्य क्या है? ध्वज। तो राष्ट्रीय शब्द ध्वज का विशेषता है, इसलिए ये विशेषण है और ध्वज विशेष्य है, ठीक है। नेक्स्ट सरकारी भवन, कौन सी भवन? सरकारी भवन। तो विशेषण यहाँ पे क्या पता चलता है? सरकारी, ये है विशेषण और भवन ये है विशेष्य, ठीक है।
तो भवन का विशेषता कौन बता रहा है? सरकारी, इसलिए सरकारी विशेषण और विशेष्य है भवन। नेक्स्ट, भारतीय राजदूत। तो राजदूत ये है विशेष्य और कहाँ का राजदूत? भारतीय। ठीक है, तो ये विशेषता बता रहा है, इसलिए भारतीय ये है विशेषण, राजदूत ये है विशेष्य, भारतीय विशेषण, राजदूत विशेष्य। तो लिख लिया बच्चों, नीली पट्टी विशेषण, नीली विशेष्य पट्टी। नेक्स्ट, केसरिया रंग विशेषण, केसरिया विशेष्य रंग। राष्ट्रीय ध्वज विशेषण, राष्ट्रीय विशेष्य ध्वज। नेक्स्ट, सरकारी भवन विशेषण, सरकारी विशेष्य भवन। नेक्स्ट, भारतीय राजदूत विशेषण, भारतीय विशेष्य राजदूत। तो आप सबने लिख लिया। तो बच्चों, हमने अभी विशेष्य और विशेषण के बारे में पढ़ा, करेक्ट। और उसके बाद आप देखिए, जिस शब्दों में मन के भाव, गुण तथा अवस्था का पता चलता है उससे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। ये हमने पहले भी पढ़ा था, करेक्ट। तो संज्ञा किससे कहते हैं? संज्ञा किससे कहते हैं बच्चों? किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, करेक्ट। तो नाम को ही संज्ञा कहते हैं। तो भाववाचक संज्ञा किससे कहते हैं? हमने बहुत सारे संज्ञा पढ़ा था, जैसे भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, करेक्ट, वस्तुवाचक संज्ञा। क्या आपको याद है संज्ञा का प्रकार? ओके, तो जिस शब्द में मन के भाव, गुण तथा अवस्था का पता चलता है उससे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। ओके, जैसे बचपन, मिठास आदि। तो यहाँ पर जो दिया गया है भाववाचक संज्ञा के सामने टिक लगाइए। भाववाचक संज्ञा के सामने टिक लगाइए। पहला लाइन आप पढ़िए, देश, चार, हरियाली, लड़ाई।
ओके, देश, चार, हरियाली, लड़ाई। तो देखिए टिक किया गया है, कहाँ पर टिक किया गया है? हरियाली और लड़ाई, ये भाव प्रकाश कर रहा है, इसीलिए हम यहाँ पर टिक लगाएँगे, हरियाली, लड़ाई। ओके, नेक्स्ट सेकंड लाइन, झंडा, सच्चाई, स्वतंत्रता, नीला। झंडा, सच्चाई, स्वतंत्रता, नीला। तो कहाँ पर भाव या अवस्था का पता चल रहा है? सच्चाई, ठीक है, स्वतंत्रता। तो सेकंड और थर्ड, ये दोनों पर आप टिक लगाइए, सेकंड और थर्ड, सच्चाई, स्वतंत्रता, ये है भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट थर्ड लाइन, वीरता, भारत, अच्छाई, सफलता। तो यहाँ पर गुण, अवस्था या भाव, गुण और अवस्था का कहाँ पर पता चल रहा है? वीरता भाव, ठीक है, वीरता, भाव, गुण या अवस्था, क्या इनका पता चल रहा है? हाँ, तो यहाँ पर हम टिक लगाएँगे। नेक्स्ट, भारत, अच्छाई, सफलता, अच्छाई गुण है, ठीक है। नेक्स्ट सफलता, ठीक है, तो हम यहाँ पर टिक लगाएँगे, वीरता, अच्छाई, सफलता। ओके, तो आप और एक बार देख लीजिए, फर्स्ट लाइन हरियाली, लड़ाई, ठीक है। नेक्स्ट लाइन सच्चाई, मन के भाव, ओके, स्वतंत्रता, और लास्ट लाइन वीरता, ठीक है, ये गुण है सच्चाई, नेक्स्ट सच्चाई, सफलता। ओके, तो ये सब भाववाचक संज्ञा है। तो बच्चों, इसके साथ हमारा book exercise कंप्लीट हुआ। उसके बाद ये आपके लिए एक्टिविटी है, तो आप पता कीजिए और लिखिए। ये आप लिख कर जो आपके ग्रुप है वहाँ पर सेंड कीजिए। फोर्थ स्टैंडर्ड ग्रुप है ना, वहाँ पर आप सेंड कीजिए, ठीक है। तो पता कीजिए और लिखिए। राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय फूल, राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय फल, राष्ट्रीय वृक्ष। ठीक है, तो आप पता कीजिए और लिखिए, उसके बाद फोटो खींचकर भेजिए। और ये भी आप कीजिए बच्चों, ये भी आपके लिए एक्टिविटी है। दी गई जगह में विभिन्न देशों के राष्ट्रीय झंडे चिपकाइए। तो आप नेट से सर्च कीजिए, इंटरनेट पर जाके सर्च कीजिए और विभिन्न देशों के राष्ट्रीय झंडे चिपकाइए। Bharat, America, England, Canada, Australia, Pakistan, चीन एंड जापान। ठीक है, तो ये आपके लिए है, आप सर्च कीजिए और खुद से कीजिए। तो आपको राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय फूल, राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय फल, राष्ट्रीय वृक्ष, ये सब पता करके लिखना है। आई थिंक आप सबको पता है। और आपको यहाँ पर राष्ट्रीय झंडे चिपकाइए, चिपकाना है। ठीक है, ये है hamara tiranga jhanda का इतिहास, तो हम ये भी पढ़ेंगे। तिरंगा झंडा हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। राष्ट्रीय ध्वज देश के सम्मान का प्रतीक होता है। ठीक है, इसलिए उसे सलामी दी जाती है और उसका सम्मान किया जाता है। आज हमारे देश में जो तिरंगा झंडा फहराया जाता है उसका भी एक इतिहास है। तो चलिए हम पढ़ते हैं कि क्या इतिहास है। पहला राष्ट्रीय ध्वज वीर सावरकर ने बनाया, जिसे मैडम भिकाजी कामा, उन्होंने 22 august 1907 को जर्मनी में फहराया था। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद 1918 में, 1918 में एनी बेसेंट ने दूसरा झंडा बनाया, परंतु इस झंडे को भी मान्यता नहीं मिली और समय-समय पर इसमें भी परिवर्तन हुए और वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज की, वर्तमान जो राष्ट्रीय ध्वज है, वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज ही स्वतंत्र भारत का राष्ट्रीय ध्वज है। इसकी रक्षा करना प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है। ठीक है, तो राष्ट्रीय ध्वज किसका प्रतीक है बच्चों? राष्ट्रीय ध्वज देश के सम्मान का प्रतीक है। और हमारा देश का पहला राष्ट्रीय ध्वज किसने बनाया? वीर सावरकर ने। किसने बनाया? तो पहला राष्ट्रीय ध्वज वीर सावरकर ने बनाया, ठीक है। और 1980 में 18 में दूसरा झंडा किसने बनाया? एनी बेसेंट। तो एनी बेसेंट ने दूसरा झंडा बनाया, ठीक है। तो बच्चों आप अपना book exercise कंप्लीट कीजिए। नेक्स्ट क्लास हम क्लास वर्क लिखेंगे। धन्यवाद बच्चों।